कैस अभी आपके desktop पर एक Microsoft Word की window open है और इसको आप control करना चारे ये window को जो कि आप normally माउस से करते हैं या पर हमारे control बटन होते है minimize, maximize, restore or close बटन आप इनका use keyboard से भी कर सकते हैं सपोज अभी आपको इस window को minimize करना है desktop से तो हम symbol ही क्या करेंगे alt space bar press करके end press कर देते हैं और ये minimize हो जाता है फिर शे open करना है ये जैसे task bar में आ गया है तो alt के साथ tap press करेंगे तो ये फिर शे open हो गया इसको restore position में लाना है तो alt space bar R press करते हैं तो ये restore हो गया है अब क्याइस इसको move करना है तो alt space bar M करेंगे और जो arrows होते हैं हमारे up down left right वाले इनके थ्रू हम इसे move कर सकते हैं अब इसको resize करना है छोटा बड़ा करना है तो alt space bar R press करेंगे और arrow से हम इसे छोटा और बड़ा भी कर सकते हैं अब इसको stretch करने के लिए आपको जो हमारे four arrows होते हैं उनका use करना होगा अब इसे fill से full screen में करना है तो all space bar x करेंगे तो full screen में हो जाएगा ओके guys ये बहुत useful command है जिससे आप अपने work को और जादा fast से कर सकते हैं ओके guys thank you very much